और खेल की दुनिया में अस्ट्रिलिन उपन के फाइनल में आज जो दिल्चस्प मुकाबला 20 पार के ग्रेंड स्लैम विजेता रहे राफिल लजाल की मेद्विदेव के साथ भीड़न्द 21 वे ग्रेंड स्लैम से सिर्फ एक कडम दूर है नड़ा और फिल्हाल आपको सीधे लिए चलते हैं बुलंद शहर जहां योगिया अदतिनाद कोविड अस्पताल के निरेक्शन के बाद प्रेस वारता कर रहे हैं अठारा से अधिकायू के जिन लोगों ने वैक्सिन की डोज ली है इसमें 24,37,000 लोगों को फस डोज यहां पर प्राप्त हो चुकी है दूसरी डोज लेने वाले इन दवर डोज लेने वाले जो लोग हैं उनकी संख्या 15,86,000 है 15 से 18 आयू वर्ग के 1,40,000 यूथ ने वैक्सिन की डोज लेनी है और प्रिकॉशन डोज भी यहां पर 22,000 से दिक लोगों को दे दी गई है यानि यहां कुल लक्स का 97,000 से अधिक है वैक्सिनेशन के लक्स को तेजी के साथ आगे बढ़ाने का प्रिणाम है कि थर्ड वेप की आसंका को उतना ही नियूंतम करने में सफलता प्राप्त हुई है आज कोविट का थर्ड वेप की जो आसंका थी दुनिया में हो सकता इसके करण काफी नुक्सान हुआ है वहाँ पर लॉक्डाउन भी है लेकिन बिना लॉक्डाउन के केवल नाइट कर्फ्यू के आधार पर सतर्ता और सावधानी के आधार पर समय पे टेस्ट समय पे उप्चार सभी गरीबों को फ्री में डवल इंजन की सरकार के द्वारा दवल डोज राशन की शुद्दा अपलब्द करवाना और वैक्सिनेशन फ्री में वैक्सीन सबको वैक्सीन यहाँ प्रदान करने में हमें जो सफलता प्राप्त हुई आज उसका प्रिणाम है कि थर्डवेप पूरी तरह नियंतित है केजी के साथ पिछले दस दिन के अंदर प्रदेश के अंदर जो एक्टिव केसिस थे वह कम हुए हैं आज से एक सब्ता पहले उत्तर प्रदेश में कुल एक्टिव केस जो प्रदेश के अंदर थे वह एक लाग छे हजार थे एक सब्ता में इनमें कमी आई है लगभग 50,000 की और हॉस्पिटल में भी जो लोग हैं पेमात्र एक प्रसत लोग हॉस्पिटल में हैं जो हॉस्पिटल में भरती होने के साथ तीसरे चौथे दिन उनकी रिपोर्ट नेगेटिव आ जा रही है जैनी एक सफल मौडल करोना प्रबंदन का उत्तर प्रदेश के अंदर लागो है जिसमें जीवन और जीविका दोनों को बचाने का प्रबंद है भारत सरकार का भरकूर सयोग है दवल इंजन की सरकार का लाग प्रदेश की 25 करोड जनता को न केवल उनके जीवन को बचाने के ले बलकि उनकी जीविका को बचाने में भी सबलता पुर्वक हम आगे बढ़ा रहे हैं आज मैंने इसलिए बुलंसर के इस डेडिकेटड कोविड हॉस्पिटल का निरिक्षण किया है और यहां पर इन सभी चीजों को नस्दीक से देखा है इत्यपी प्रतिगिन सासल अस्तर पर हम लोग इसकी समिक्सा करते हैं लेकिन जन्पद अस्तर पर मेरा प्रयास रहता है कि जिस भी जन्पद में जाता हूँ सेकिंड वेइड के दोरां लां नहीं मैंने सीज को तैगिया कि हर एक जन्पत में कोविड हॉस्पिटल का निरिक्षण भी करेंगे आज मैंने यहां पर डेडिगेड़ हॉस्पिटल का निरिक्षण किया संतोच जनक की स्थिति में यहां पर सभी चिकित्साग, प्रसासान, कॉरोना वारियर्स, जनता जनार्दन की सेवा के लिए पूरी तत्परता के साथ काले कर रहे हैं तो उतर प्रदेश के बुलन शहर में यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ कोविड हॉस्पिटल और प्रबंदन समीति का निरिक्षन कर रहे थे उन्होंने कहा कि एक सब्ता में प्रदेश में कोविड के एक्टिव केसिस में कमी आई है और आगे बढ़ते हैं मानिपूर में होने वाले विधानसभा चुनावों में भारती जनता पार्टी सभी साच सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारेगी पार्टी का दावा है कि भाजपा मानिपूर में दो तिहाई से ज्यादा बहुमत के साथ सरकार भी बनाएगी भारती जनता पार्टी संसद्य बोर्ड ने तै किया है कि मानिपूर में भारती जनता पार्टी सभी सीटों पर सभी साथ सीटों पर भारती जनता पार्टी पूरी दमदारी के साथ चुनाव लड़ेगी और इसलिए पार्टी के संसद्य बोर्ड ने सभी 60 सीटों के उम्मीदवारों के नाम तई किये हैं हमें विश्वास है कि भारते जन्ता पार्टी जो सभी 60 सीटों पर चुनाव लड़ रही है आने वाले चुनाव में दो तिहाई से ज़्यादा बहुमत लेकर पुने मनिपुर में सरकार बनाएगी भाजपार दक्ष जेपी नड़ा ने आज यूपी केशी को हबाद में घर खर जाकर पार्टी का प्रचार किया और पार्टी प्रत्याशियों के लिए वोट मांगा जेपी नड़ा के साथ इस दौरान के इंद्रिय मंत्री अरजुन राम में एगवाल भी मौजूद थे वहीं यूपी के कास गंज में भी भाजपा के प्रभावी मतदाता सम्मीलन में पहुचे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग ने विरोधियों पर वहां जमकर हमला भी बोला उन्होंने कहा कि उनकी सरकार पर किसी तरह का ब्रश्टाचार का कोई आरोप नहीं है चाहे कांगर्स की तरकारें पहले रहा रही हो चाहे उत्तर पर इसमें समाज पार्टी की वफजन समाज पार्टी की तरकारें रही हो सब पर कभी ने कभी व्रश्टाचार का आरोप लगा है यहां तक कि जो मुख्या हुआ करते थे उनके उपर भी रष्टाचार के गंभीर आरोप लगे हैं लेकिन इतनी बात में दामने के साथ स्मीना ठोक कर मैं कह सकता हूँ बैनोवाईयो चाहे हमारे दिल्ली की बोधी जी की हमारी सरकार हो चाहे है यहां पर योगी आधितनात की तरकार हो कोई मा का वाल उमली उधा कर भी गज़ता है को उनके दामन पर कोई रष्टाचार की गाग लगी हुई और आज राजपिता महात्मा गांधी की पुर्णिती थी है पूरा देश आज शहिरी दिवस की रूप में इस दिन को याद कर रहा है और बापू के विचारों का इसमरन भी कर रहा है राजपिती रामनात कोविन ने राजगार पर महात्मा गांधी की समाधी पर उन्हें श्रधान जलियर पित की प्रधान मत्री नरेंद्र मोधी ने महात्मा गांधी की 74 वी पुर्णिती पर उन्हें राजगार पर जाकर श्रधान जलियर और कहा कि बापू के नेका आदर्शों को और लोक प्रिय बनाने का ये हमारा सामुहिक प्रयास है आज चहिदी दिवस पर पीम ने उन्हें सभी महानुभावों को श्रधान जलियर पित की जिन्होंने साहस पूर्वक देश की रक्षा की पीम ने कहा कि उनकी सेवा और वीरता को हमेशा याद किया जाएगा